सुनिए हमारी वीडियो के आउडियो वर्जिन सिर्फ खबरी आप पर अभी डाउनलोड करें और आपके सामने के नजम पढ़ूँगी और उसके बाद कुछ पंक्तिया फिर में अपसे लुझा लोगी तो ये जो नजम है इसका नाम है कि वो मुझे खोने से डरता है जाहिर है इस नजम से कि किसी से मैं बहुत महबबत करतीए हूँ और वो मुझे होने से ड़ता है यकीन करिये ये सबसे खुबसूरत पहुता है जिम्दगी में कि जब आपको किसी इंसान ने एफसास करवाया कि वो आपको खोने से ड़ता है तो शुरू करती हूँ कि अपने सौ गमों को परा रख कि अपने सौ गमों को परा रख मेरा बस वो एक गम मिट जाए ऐसी दुआ करता है शुक्रिया शुक्रिया कि अपने सौ गमों को परा रख मेरा बस वो एक गम मिट जाए ऐसी दुआ करता है जी हाँ दोस्तो उसका इश्क इस कदर मेरी रूख को छुआ करता है कभी ख्वाब में भी देख ले मुझे दूर जाते खुझ से तो मेरे माथे को आकर चूम लिया करता है मेरे माथे को आकर चूम लिया करता है मैं खुश नसीव हूँ कि वो मुझे खोने से ड़ता है शुक्रिया कि शिकायते तो लाखो रहती हूँगी उसे भी मुझ से कि शिकायते तो लाखो रहती हूँगी उसे भी मुझ से मगर करे मेरा कोई जिक्र तो तारीफों के पुल बांधिया करता है गवारा नहीं उसे कि कोई गंदी नजरों से देखे मुझे कमजोर मैं न पढ़ जाओं इसलिए वो अक्सर मेरे कंधे पर अपना हाथ रख लिया करता है शुक्रिया कि मेरी हर गलती की माफी है उसके पास मेरी हर गलती की माफी है उसके पास मगर मुझे कभी गलत करार नहीं करता बेयतबारी बेयतबारी लफ्स मुझसे कोसो दूर रखता है वरना कब का कह जाता मैं तुझसे प्यार नहीं करता शुक्रिया शुक्रिया कि मेरे एब मेरी खामिया अपनाने की हिम्मत रखता है मेरे एब मेरी खामिया अपनाने की हिम्मत रखता है और परफेक्ट की बात जहां आए उसे अक्सर मेरा चेहरा दिखता है कि शुक्रिया, शुक्रिया कि देखने की तलब जब भी होती है उसे वो बेवक्त मुझे विडियो कॉल करता है मैं खुष नसीब हूँ, वो मुझे खोने से ड़ता है वो सड़क पे चलते वक्त, जब मुझे सेफ साइड पर करता है कि वो सड़क पे चलते वक्त, जब मुझे सेफ साइड पर करता है कब तक उसकी पना में यू रह पाऊंगी सोचकर मेरा मन सा भढ़ता है यूँ इस कदर महफूस रखने के वादे तो उसने मुझसे किये नहीं फिर भी निभाये जा रहा है खुद हजारों बोजों के तले दबा हो बताएगा नहीं और मुझे जिन्दगी जीने का होसला दिये जा रहा है इस पे मैं आपकी खास तवज्जु जाऊंगी कि लडाई को वो सिर्फ लडाई समझ कर कि लडाई को वो सिर्फ लडाई समझ कर मसला सुलजा कर मुझे सीने से लगाता है यूँ मुझसे दूर जाने के वो बहाने नहीं करता है मैं खुश नसीब हूँ कि वो मुझे एक होने से ड़ता है रोदू अगर मैं तो वो भी कमजोर पढ़ जाता है आसुओं की वज़ा तो पता चले जनाब वो शक्स क्या उसके खांदान से लड़ जाता है मेरे मुस्कुराने से उसकी सासों की गिंती बढ़ जाती है इतनी अहम हूँ मैं उसके लिए कि मेरे मुस्कुराने से उसकी सासों की गिंती बढ़ जाती है इतनी अहम हूँ मैं उसके लिए वो ये बात मुझे बैठ कर प्यार से समझाता है मुहबत है तुमसे कभी खुल कर बोल नहीं पाता मगर यकीन करें ये बोलने से पहले मुझे ये एहसास कराता है सारे जहां की खुशियां इकठी करके उसके कदमों में रख दूँ ऐसा मेरा भी दिल करता है मैं वाके खुश नसीब हूँ कि वो मुझे खोने से ड़ता है और अंत में मैं लिखती हूँ कि अजमाईश मैं भी क्यूं करूँ उसकी जिसने देख इतना प्यार करता हूँ कहे कर अपने दिये प्यार को कभी नहीं ना पा जरूरी मतलब ऐसा होता है कि हम effort करते हैं किसी के लिए अगर थोड़ा सा वक्त मुझे और मिले कि ऐसा होता है कि जब लड़की अपने माबाप के घर में होती है तो उसे जो प्यार मिलता है जो प्यार का वो लेवल होता है वो आगे कोई शक्स भी पूरा नहीं कर सकता है सबको पता है मगर फिर भी वेसा प्यार वो थोड़ा से एक्सपेक्ट करती है अपने husband में, तो या अपने प्यार करने वाले में, तो किस तरह के शक्स को अपनी जिन्दगी में बुलाना चाहती है, ये एक लड़की की तरफ से लिखा है, कि सो जाओं मैं कभी ठंड में, कि सो जाओं मैं कभी ठंड में सोफे पर, बिन जगाए मुझे कम्बल उडा कर मेरे कमरे तक पहुंचा सको तो चले आओ कि खूब बारिश हो जिस दिन कि खूब बारिश हो जिस दिन और मैं जम कर भीग जाओ बस करो बिमार पढ़ जाओगी कहेकर छट से मुझे नीचे पोकार सको तो चले आओ भूग नहीं लगी कहेकर जिद करूंगी भूग नहीं लगी कहेकर जिद करूंगी जब एक-एक निवाले को अपना नाम दे कर खिला सको तो चले आओ शुक्रिया कि बिन कहे मेरी खौइशों को कोई समझ आए इतना काबिल कोई नहीं मेरी नज़रों में कि बिन कहे मेरी खौइशों को तो चले आओ शुक्रिया कि जिस दिन गूंजे ना मेरी हसी कि जिस दिन गूंजे ना मेरी हसी मगर चेहरे पर मेरे मुस्कान हो किस बात का गम है पूछ कर मुझे सीने से लगा सको तो चले आओ मेरी छोटी सी छोटी खुशी के खातेर अपनी लाखो खुशियों का गला दबा सको तो चले आओ कभी बंठन के घूमने जाएं कहीं पर कि हम दोनों कभी बंठन के घूमने जाएं कहीं पर मुझसे ज्यादा खूपसूरत लगने के बाद भी लाओ तुम्हारी एक तस्वीर खीच दो कह सको तो चले आओ बहुत शुक्रिया और बस ये दो लाइनों के बाद मैं आपसे विदा लेती हूँ कि माबाप सी महबबत मुझे कोई नहीं कर पाएगा ये यकीन है मुझे मगर उनकी थोड़ी सी बिच्छवी तुम मुझे खुद में दिखा सको तो चले आओ बहुत शुक्रिया